Hello friends, this is Manish Srivastava. As we had started a series on MPGS, this is lecture number 25. इस lecture में हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं जो एमपी से बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं, that is known as national parks. तो हम लोग Nationals Parks ऑफ MP को पढ़ेंगे। जैसे आप इंडियन geography में या इन्वायरमेंट में जो है आप नेशनल पार्क्स जैसे पढ़ते हैं इंडिया के, वैसे ही आज की क्लास में हम लोग नेशनल पार्क्स कहाँ के कवर करेंगे, तो मध्य प्रदेश के कवर करेंगे। इससे पहले मैं 24 लेक्चर्स ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ मध्य प्रदेश के ऊपर, उन लेक्चर्स को भी आप जरूर देखिए। और उन 24 लेक्चर्स में मैंने geography वाला जो पोर्शन था उसको स्टार्ट किया था, फिजिकल डिवीजन हम लोग कवर कर चुके हैं, ड्रेनेज सिस्टम कवर कर चुके हैं, क्लाइमेट को पढ़ चुके हैं, सॉइल्स के बारे में पढ़ चुके हैं, फॉरेस्ट के ऊपर भी मैं 3 से 4 लेक्चर्स बना चुका हूँ, तो उन लेक्चर्स को भी आप जरूर देखिए। आज एक स्पेशल lecture है जिसको नेशनल पार्क कहते हैं। तो let's start with our lecture. तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि नेशनल पार्क क्या होता है। तो national park is relatively a large area where one और सेवरल इकोसिस्टम एग्जिस्ट। तो सबसे पहली चीज कि एक नेशनल पार्क एक छोटा एरिया नहीं होता, एक लार्ज एरिया होता है जहां पे बहुत सारा इकोसिस्टम एग्जिस्ट करता हो। अब इकोसिस्टम मींस वहां पे प्लांट्स हो, एनिमल्स हो, इसके अलावा जियोमॉर्फोलॉजिकल साइट्स हो, habitats are of special educational and recreational interest के हों। मींस एक ऐसी प्लेस जहां पे फ्लोरा और फौना को स्पेशल प्रोटेक्शन दिया जाता हो, मतलब प्लांट्स को, एनिमल्स को एक तरह का प्रोटेक्शन दिया जाता हो, साथ-साथ उनकी ऐसी, अ, जो है उनका जो नेचुरल हैबिटेट होता है, जैसे वो लोग रहते हैं, जैसे आप जू देखेंगे तो जो चिड़ियाघर या जू जो होता है उसमें उनको वैसा हैबिटेट नहीं दिया जाता, उनको पकड़ कर रखा जाता है। नेशनल पार्क में जो होता है वो फ्री टू मूव होते हैं, वो आसानी से घूम सकते हैं वहां पे। इसके अलावा जो है उनको एक नेचुरल एनवायरनमेंट दिया जाता है, वहाँ पे फॉरेस्ट जो होते हैं उनको कट नहीं किया जाता कि वहाँ पे स्पीशीज आराम से रह सके, उनको किसी भी तरह से डिस्टर्ब नहीं किया जाता और बहुत सारा इकोसिस्टम वहाँ पे प्रेजेंट होता है। वहाँ लेक्स भी हो सकते हैं, वहाँ बहुत डेंस फॉरेस्ट भी हो सकता है, वहाँ ग्राउंड भी हो सकते हैं। तो ऐसे अलग-अलग तरह के जो है आपके इकोसिस्टम वहाँ एग्जिस्ट करते हैं और उनको आप जो है एजुकेशनल और रिक्रिएशनल इंटरेस्ट के लिए भी यूज करते हो, मतलब उस पर आप रिसर्चेस जो है अपनी जो है कंडक्ट करते हैं। इसके अलावा रिक्रिएशनल इंटरेस्ट भी जो है वहाँ पर जो है ऑप्ट होता है। और ऐसे बहुत सारे नेशनल पार्क हैं इंडिया में और इसका मेनली जो है किसी, अ, जो है एक आपके एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना, एनिमल्स को प्रोटेक्ट करना, स्पीशीज को प्रोटेक्ट करना, प्लांट्स को प्रोटेक्ट करना, ट्रीज को प्रोटेक्ट करना और एक तरह से उनको एक स्पेशल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना। ऐसे बहुत सारे नेशनल पार्क हैं इंडिया में, जैसे जिम कॉर्बेट है हमारा उत्तराखंड में, गिर की बात करें गुजरात में है, शिवपुरी महाराष्ट्र में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है। तो ये जितने भी नेशनल पार्क हैं ये इंडिया लेवल पे हैं। हम लोग इस lecture में डील करने वाले मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क। तो हम लोग जो है आज की क्लास में मध्य प्रदेश के जो नेशनल पार्क है उनको डील करेंगे। तो सबसे पहली बात की जाए तो there are 11 national park in MP. हमारे मध्य प्रदेश के पास सबसे ज्यादा फॉरेस्ट है, ये तो आपको पता था। अब there are 11 national park in MP, almost 40% wild life still not covered under parks and sanctuaries.
हमारे पास 11 नेशनल पार्क तो हैं, लेकिन ऑलमोस्ट वाइल्ड लाइफ जो 40% वाइल्ड लाइफ है अभी भी हम उनको पार्क्स और सेंचुरीज में जो है वो हम कवर नहीं कर पा रहे हैं। तो हमारे पास इतना ज़्यादा जो है हम एनरिच्ड हैं बोला जाए बायोडाइवर्सिटी में। और अगर मैं बात करूँ नेशनल पार्क्स के लेवल पे भी, तो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क अगर आपको मिलेंगे तो जो है वो मध्य प्रदेश में नहीं है। वैसे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो है आपके क्या मिलते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो है आपके फॉरेस्ट एरिया जो है वो आपका मध्य प्रदेश में है। लेकिन जब हम नेशनल पार्क की बात करते हैं तो नेशनल पार्क इतने नहीं है मध्य प्रदेश में। सबसे ज़्यादा जो नेशनल पार्क मिलेंगे वो आपको अंडमान निकोबार में मिल जाते हैं। अंडमान निकोबार जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है नेशनल पार्क्स के टर्म में, फिर मध्य प्रदेश का नाम आ जाता है। तो यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क है जिनको यहाँ पे मैंने कैटेगराइज किया है, जैसे सतपुड़ा नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व भी है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, कान्हा नेशनल पार्क काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Pench national park, Madhav national park, Panna national park and tiger reserve, इसके अलावा Sanjay Dubri national park and wild life sanctuary, fossil national park, Van Vihar national park, dinosaur fossil national park और पालपुर कूनो नेशनल पार्क। अब ये कुछ यहाँ पे मैंने नेशनल पार्क को इंक्लूड किया हुआ है। इसमें आपको कुछ टर्म्स दिख रहे हैं जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, टाइगर रिजर्व्स है, बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, तो इनके बारे में भी मैं अलग से समझाऊंगा। ये भी एक स्पेशल जो है एंटाइटीज होती हैं जो आप एनवायरनमेंट में पढ़ते हैं। तो बायोस्फीयर रिजर्व में जैसे एमएबी प्रोग्राम के थ्रू होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में किसी पर्टिकुलर स्पीशीज को जो है प्रोटेक्ट किया जाता है, टाइगर रिजर्व जहाँ पे टाइगर को रिजर्व किया जाता है। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको मैंने शुरू में भी बताया था कि एमपी एक टाइगर स्टेट है, तो टाइगर के टर्म्स में भी हम लोग जो है बहुत सारे जो है यहाँ पे चीज़ें जो है कवर करेंगे। तो अभी आपको सिर्फ डील क्या करना है, नेशनल पार्क। तो हमारे एमपी में ये 11 नेशनल पार्क हैं, इनको हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहली बात की जाए तो कान्हा नेशनल पार्क, इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1955 में, ये मंडला में है, बालाघाट में है और सबसे लार्जेस्ट है नेशनल पार्क एरिया वाइज जो मध्य प्रदेश का है। इसका एरिया है 940 स्क्वायर किलोमीटर और यहाँ पे मेन फौना जो है, फ्लोरा मतलब होते हैं प्लांट्स, एनिमल, प्लांट्स और ट्रीज, और फौना की बात करते हैं तो एनिमल्स की बात करते हैं। तो मेन फौना क्या है, तो टाइगर है, लेपर्ड है, स्पॉटेड डियर है, इसके अलावा सांभर, ये, ये सब चीज़ें यहाँ पे मिलती हैं। इसके बाद बांधवगढ़ की बात करें, 1968 में स्टैब्लिश हुआ था, ये उमरिया कटनी में है और इसका एरिया 449 है। यहाँ पे भी टाइगर, लेपर्ड, स्पॉटेड डियर और सांभर होता है। फिर माधव नेशनल पार्क की बात करें तो 1958 में स्टैब्लिश किया गया था, ये शिवपुरी में है और इसका नाम जो है माधवराव जो सिंधिया थे उनके नेम पर पड़ा था। 337 स्क्वायर किलोमीटर है। लेपर्ड, स्पॉटेड डियर, सांबर यहाँ पे भी मिलता है। पन्ना की बात करें 1981 में स्टैब्लिश किया गया था, पन्ना छतरपुर बॉर्डर पे आ जाता है, 543 स्क्वायर किलोमीटर्स का है। टाइगर, लेपर्ड, स्पॉटेड डियर, सांबर और गौर यहाँ पे मिलती है। इसके अलावा संजय नेशनल पार्क की बात करें, ये भी 1981 में हुआ है, सीधी में ये 467 स्क्वायर किलोमीटर एरिया है। टाइगर, लेपर्ड और स्पॉटेड डियर यहाँ काफ़ी होते हैं।
इसके बाद बात करें पेंच नेशनल पार्क 1975 में स्टैब्लिश हुआ है। पेंच रिवर के कारण इसका नाम जो है पेंच पड़ा है। ये सिवनी छिंदवाड़ा में है, 293 स्क्वायर किलोमीटर्स का है। Tiger, leopard, spotted deer, sambar, gaur ये सब बहुत मिलती हैं यहाँ पे। सतपुड़ा 1981 में स्टैब्लिश किया गया था। होशंगाबाद में ये 585 स्क्वायर किलोमीटर्स का है और यहाँ पे मेन फौना जो है tiger, leopard, spotted deer, sambar, wild dog, black buck और वाइल्ड बोर बहुत मिलते हैं। इसके बाद वन विहार की बात करें तो वन विहार जो है 1979 में स्टैब्लिश किया गया था। ये भोपाल में है और ये 4.45 स्क्वायर किलोमीटर है और all wild animals of state यहाँ पे प्रिजर्व किए जाते हैं। ये जू की तरह भी है लेकिन ये एक नेशनल पार्क भी है। इसके बाद फॉसिल जो सबसे स्मॉलेस्ट है मध्य प्रदेश का 1983 में इसको इंक्लूड किया गया था और ये डिंडोरी में है, 0.27 स्क्वायर किलोमीटर एरिया है। प्लांट्स, वेजिटेशन और यहाँ फॉसिल्स मिलते हैं डायनासोर्स के टाइम के, जो आपका जुरासिक एज है उस टाइम के भी फॉसिल्स यहाँ पे मिलते हैं। इसके अलावा डायनासोर जो नेशनल पार्क था ये धार में मिला था, यहाँ सिर्फ जो है बोला जाए फॉसिल्स डायनासोर्स के मिले थे। 108 स्क्वायर किलोमीटर के हैं, यहाँ डायनासोर के फॉसिल्स मिले हैं आपको। और पालपुर कूनो ये अभी रिसेंटली 2018 में श्योपुर में इसको जो है एस्टैब्लिश किया गया है और ये 748.68 स्क्वायर किलोमीटर है। टाइगर, लेपर्ड, स्पॉटेड डियर है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये 2018 में कैसे बना दिया गया नेशनल पार्क, तो कई बार क्या होता है जो पहले वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं उन्हीं को स्टेटस मिल जाता है नेशनल पार्क का। तो ये एक तरह का अपग्रेडेशन होता है कि वहाँ पर जो है नेशनल गवर्नमेंट जो होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट इनके लिए फंडिंग करती है और पूरी तरह से उसको मैनेज करती है। तो ये जो है अब नेशनल पार्क की कैटेगरी में आ गया है पालपुर कूनो, तो इसको भी याद रखेंगे आप। इसके बाद हम लोग एक एक करके सभी नेशनल पार्क को थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। तो सबसे पहला हमारा जो कान्हा नेशनल पार्क है उसको देखते हैं। तो ये लोकेशन कहाँ है, तो मंडला बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आ जाती है और एशिया का सबसे बेस्ट नेशनल पार्क कहा जाता है इसको, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे स्पीशीज मिलते हैं। एरिया जो है इसका 940 स्क्वायर किलोमीटर है और बिगेस्ट नेशनल पार्क है एमपी का। यहाँ पे बारहसिंगा जिसको स्टैग डियर, वाइल्ड डियर, चिंकारा और वेरियस स्पीशीज ऑफ बर्ड जो है यहाँ मिलती है, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट है बारहसिंगा। बारहसिंगा जब मैंने स्टेट एनिमल के बारे में बात करी थी तो अब आपको बताया था ये बारहसिंगा होता है, इसके बारह सींग जैसे होते हैं, ये डियर है, एक हिरण है और उसकी जैसा ही दिखता है जिसके सींग इतने सारे हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको स्वैम्प डियर भी कहा जाता है, तो ये भी एक नेम है, स्टैग डियर भी कहा जाता है और बारहसिंगा, भूरसिंगा, ये सब जो है इसके नेम है। इसके अलावा टाइगर प्रोजेक्ट जो था ये interpretation scheme continued in the park since 1974। यहाँ पे बहुत सारे टाइगर भी हैं और जो टाइगर प्रोजेक्ट है, टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट, उसको यहाँ इंप्लीमेंट 1974 में किया गया था। इसके बाद अगर हम इसकी ब्रीफ हिस्ट्री की बात करें तो ये declare as reserve forest in 1879 जब ब्रिटिशर्स थे तो इसको एज अ रिजर्व फॉरेस्ट जाना जाता था। It was a hunting lodge of Britishers और ब्रिटिशर्स के लिए ये एक तरह का हंटिंग लॉज था कि वो शिकार करने वगैरह जो है इस नेशनल पार्क में आते थे। इसके अलावा इसको जो है 1911 में अब अभय वन के तौर पर जो है डिक्लेयर कर दिया गया था। 1953 में इसको स्टेटस मिला है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का। 1955 में ये नेशनल पार्क बना और 1973-74 में जो है इसको एक टाइटल मिल गया टाइगर प्रोजेक्ट का। तो ये टाइगर प्रोजेक्ट है, मतलब यहाँ पे टाइगर्स जो है वो आपके प्रिजर्व किए जाते हैं। इसके बाद बात करें तो Kanha has the first sanctuary of MP. ये फर्स्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी थी एमपी की and the first national park and first tiger project. तो इसके साथ सभी तरह के फर्स्ट का स्टेटस है। ये फर्स्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, फर्स्ट नेशनल पार्क भी एमपी का और फर्स्ट टाइगर प्रोजेक्ट भी है। यहाँ पे हार्ड ग्राउंड बारहसिंगा जो है बहुत एक्सक्लूसिवली फाइंड होते हैं, जिनको स्टैग डियर या हार्ड ग्राउंड बारहसिंगा कहा जाता है, जिसको एक तरह का बोला जाए कि ये जेम है कान्हा का। मतलब आपका जेम की बात करें तो एक स्पेशलिटी जो है कान्हा नेशनल पार्क की वो बारहसिंगा के कारण ही है। और ये फर्स्ट नेशनल पार्क इंडिया है जिसने अडॉप्ट किया है मास्कट। मैस्कॉट जो होता है उसका मैस्कॉट जो है भूर सिंगा है, एक तरह का कार्टून टाइप का है जो बारहसिंगा का ही भूर सिंह है। अब आप सोच रहे होंगे ये मैस्कॉट क्या होता है, तो मैस्कॉट को मैं अगर आपको बताऊं तो आपने देखा होगा कि कई बार जो होती हैं कंपनीज अपने एक तरह का एडवर्टाइज के लिए एक कार्टून बनाते हैं या एक तरह का मैस्कॉट डेवलप करते हैं, या कोई इवेंट होता है जैसे कोई वर्ल्ड कप हो रहा है तो उनमें जो है ये मैस्कॉट यूज़ किया जाता है। इसमें बहुत सारे आपने जो है टीवी पर भी मैस्कॉट देखे होंगे, जैसे आपने अमूल का ऐड देखा होगा तो अमूल के ऐड में जो मैस्कॉट आती है वो अमूल गर्ल आती है, वो आपका एक मैस्कॉट है। इसके बाद अगर मैं और बताऊं आपको तो आपने वोडाफोन का जो है ऐड देखा होगा, उसमें जूजू आ जाता है, तो वो एक मैस्कॉट है। इसके अलावा इंडियन रेलवे में एक हाथी है जो क्या बोलते हैं भोलू नाम का है, वो वो एक कोट पहनकर लालटेन दिखाता है, तो वो एक मैस्कॉट है। आपने एयर इंडिया में देखा होगा तो महाराजा एयर इंडिया जो है हाथ जोड़कर खड़े रहते हैं। इसके अलावा हच का ऐड आता था तो उसमें हच में पग जो डॉग था उसको यूज़ किया जाता था। बूमर आपने जो है बहुत नाइन्टीज़ के किड्स जो होंगे उसमें भी एक सुपरमैन टाइप सा जो था वो मैस्कॉट था। ऐसे ही आपका जो कान्हा नेशनल पार्क है उसने भी अपना अडॉप्ट किया है मैस्कॉट, और उस मैस्कॉट का नाम है भूर सिंह जो कि बारहसिंगा है। तो mascot is design by Rohan Chakraborty, और इस जो मैस्कॉट को डिजाइन किया है वो किसने किया है, तो रोहन चक्रवर्ती ने किया है। इसके बाद अगर हम बात करें तो Skoch order of merit award, Kanha ने जो है एक अवार्ड रिसीव किया है कि इसका बेस्ट जो है वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है। Waste is processed into organic organic fertiliser, मतलब यहाँ जो भी सॉलिड वेस्ट निकलता है उसको ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर में जो है कन्वर्ट कर दिया जाता है। मतलब ये पॉल्यूशन फ्री एक तरह का नेशनल पार्क है, इसलिए इसको Skoch order of merit award मिला है। इसके बाद बात करें तो इसको श्रवण तल भी कहा जाता है, very old pond inside pond inside the Kanha park, मतलब यहाँ पे एक बहुत पुराना एक तालाब सा है। Also famous of its monument of hunter, और ये काफ़ी जो है फेमस है हंटर्स के लिए। Some tigers from Kanha shifted to Satkosia tiger reserve and Nauradehi sanctuary in 2018। बहुत सारे टाइगर्स जो थे, कुछ बोला जाए तो सतकोसिया पहुंचा दिए गए थे उड़ीसा में, और नौरादेही सेंचुरी जो सागर में वहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा जो है बेसिकली टाइगर्स की जो है काउंट था वो थोड़ा कम हो रहा था। इसके बाद बात करें तो बंजर, सुपर्णा और Halon, these are the three rivers that flowing through the Kanha national park. तो इन रिवर्स के नाम याद रख लेंगे आपकी कौन कौन सी रिवर्स यहाँ से पास होती है। फिर बामनी दादर एक फेमस सनसेट पॉइंट है कान्हा नेशनल पार्क में। इसके अलावा इंडियन घोस्ट ट्री, जिसको कुल्लू ट्री कहा जाता है, एक फेमस ओल्ड ट्री है कान्हा में, तो इसको बोला जाता है घोस्ट ट्री भी है। इसके बाद अगर हम बात करें दूसरा इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जिसको कहा जाता है बांधवगढ़ नेशनल पार्क। ये बांधवगढ़ नेशनल पार्क उमरिया में आ जाता है और 1968 में जो है ये स्टैब्लिश हुआ था और डिक्लेयर किया गया था इसको टाइगर प्रोजेक्ट के लिए 1993 में। तो ये 1993 में एज अ टाइगर प्रोजेक्ट जो है डेवलप हुआ है। इसके अलावा ये सराउंडेड रहता है आपका विंध्यन हिल्स जो है 32 जो हिल्स हैं, इसके मतलब ये 32 हिलों से जो है आपका कवर्ड है और ये जो है रीवा स्टेट में आ जाता है। इसके बाद बांधवगढ़ नेशनल पार्क की बात करें तो उसका एरिया जो है वो 437 स्क्वायर किलोमीटर है और ये सेकेंड इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है और ये जो टाइगर प्रोजेक्ट का के अंदर भी इसको इंक्लूड किया गया था, ये भी मैंने आपको बताया था। और Bandhavgarh has the largest density of tigers in India और सबसे ज़्यादा जो टाइगर्स की डेंसिटी है इंडिया में वो कहाँ पर है तो बांधवगढ़ में है और ये उमरिया डिस्ट्रिक्ट में है जो कि मैंने आपको बताया ये बत्तीस हिल से सराउंडेड है। इसके बाद अगर हम बात करें तो गौर, जिसको इंडियन बिसेन कहा जाता है, रिहेबिलिटेड इन बांधवगढ़, और गौर जो थी ये आपका छत्तीसगढ़ में जो दंडकारण्य रीजन है वहाँ मेनली फाउंड होती थी और इसको जो है यहाँ पे रिहेबिलिटेट किया गया था। इसके बाद elephants are also to be rehabilitated here और एलिफेंट्स भी जो है यहाँ पे रिहेबिलिटेट किए जाते हैं और चरण गंगा रिवर जो है ये इस नेशनल पार्क से पास होती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क में जो है कबीर चौरा है। कबीर चौरा जो है एक फेमस टूरिस्ट स्पॉट है जो नेशनल पार्क के अंदर आ जाता है और more than 250 bird species are found in the park. लगभग 250 प्रजातियां जो पक्षियों की है वो यहाँ पाई जाती है, specially grey hornbill, red wattled lapwing, Indian jungle crow, इसके अलावा white heron, owl, parrot, francolin, ऐसे बहुत सारी बर्ड्स मिलती हैं। यहाँ पे एक बांधवगढ़ का किला भी है, almost 2000 years old fort is another attraction of the park, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा Bengal tiger, Bandhavgarh is also famous for Bengal royal tigers, तो यहाँ बंगाल के भी टाइगर्स हैं। Charger and Sita have two famous tigers in the park, ये चार्जर और सीता नाम से दो फेमस टाइगर्स हैं यहाँ पे। Charger point is build in the memory of Charger tiger, और ये चार्जर पॉइंट जो है यहाँ पे एक बनाया गया है चार्जर टाइगर की मेमोरी में। इसके अलावा Sunday tigress shifted from Bandhavgarh to Satkosia in 2018, और यहाँ एक काफ़ी फेमस जो टाइग्रेस थी जिसका नाम संडे था उसको शिफ्ट किया गया है सतकोशिया उड़ीसा वाले रिजर्व में।
इसके बाद बात करें माधव नेशनल पार्क, तो माधव नेशनल पार्क जो है ये आपका 1958 में स्टैब्लिश किया गया था और ये कहाँ पे है तो शिवपुरी में है। Manihar river passes through the park over which a dam is constructed, और यहाँ से एक मनिहार रिवर निकलती है जिसके ऊपर एक डैम बनाया गया है। और माधवराव सिंधिया जो थे उन्होंने सांख्य सागर और माधव सागर जो है एक डैम टाइप के या एक तरह का बोला जाए कि एक लेक टाइप के यहाँ कंस्ट्रक्ट कराए थे मनिहार रिवर पर। और जॉर्ज कैशल फोर्ट जो है पार्क में है, जो कि जीवाजी राव सिंधिया ने जो है किंग जॉर्ज जो 1911 में आए थे उनके सम्मान में बनवाया था। क्रोकोडाइल सफारी जो फेलिन जो है ऑपरेटेड होती है सांख्य सागर में। N S three and N S twenty five both N H R passing through the national park. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो नेशनल पार्क है, जो आगरा बॉम्बे हाईवे है, ये जो है आपका बोला जाए कि इस नेशनल पार्क से जो है पास होता है। इसके अलावा आपका एन एच ट्वेंटी फाइव जो है ये भी एक इम्पॉर्टेंट नेशनल हाईवे है आपका। ये जो है आपका बाड़मेर से बेड़वार जो रीजन है स्टेट ऑफ राजस्थान में, उसमें ये नेशनल हाईवे है, तो वहाँ से ये पास होता है। इसके अलावा भाटिया कोडे जो सुभाराला की गढ़ी जिसको कहा जाता है, ये कुछ छोटी-छोटी यहाँ पे आप कभी नेशनल पार्क घूमने जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये छोटे-छोटे स्पॉट्स दिखाए जाएंगे। तो local attraction present in the park. इसके बाद बात करें तो तात्या टोपे का जो मकबरा है या टोम्ब है वो सिचुएटेड है इस नेशनल पार्क में। And this park is also a house of Sahariya tribes who settles in the park at large. और सहरिया जो ट्राइब है वो यहाँ पे हैबिटेट है। इसके अलावा the birds migrated to park from abroad are spot bill, spun, Kania cranes और कलहंस, शोहेलर, ये सब जो है बेसिकली इनको जो है यहाँ पर माइग्रेट करके लाया गया है। इसके बाद अगर हम बात करें एक और इम्पॉर्टेंट पार्क है जो कि पेंच नेशनल पार्क है, जिसको प्रियदर्शनी नेशनल पार्क भी कहा जाता है, और ये सिवनी और छिंदवाड़ा दो डिस्ट्रिक्ट्स में फैला हुआ है। और this park is covered under sanctuary conservation project of World Bank, और सेंचुरी कंजर्वेशन प्रोजेक्ट जो वर्ल्ड bank का है उसके अंदर इसको कवर किया जाता है। Initially establish as a wild life sanctuary 1977, और शुरू में तो इसको एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की तरह इंक्लूड किया गया था, और 1983 में ये नेशनल पार्क की तरह बन गया, और टाइगर प्रोजेक्ट में इसको nineteen eighty eight, nine, nineteen ninety eight, ninety nine में इसको जो है एज अ टाइगर प्रोजेक्ट भी स्टैब्लिश कर दिया था। इसका टोटल एरिया की बात करें तो 1179.362 स्क्वायर किलोमीटर है, जिसका कोर एरिया 411.33 स्क्वायर किलोमीटर है। तो ये भी मैं आपको बताऊंगा कि core area, buffer area, transition zone क्या होते हैं। अभी आप जस्ट इन नेशनल पार्क्स को गो थ्रू कर लीजिए, फिर मैं बहुत सारी चीज़ें अभी डिस्कस करनी है कि wild life sanctuary national parks में क्या डिफरेंस होता है, टाइगर रिजर्व का क्या पीछे फंडा था, ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट्स क्या होते हैं। यहाँ पे हम लोग जस्ट जो है नेशनल पार्क के बारे में एक जो है कि अगर आपको मेंस राइटिंग में आता है कि पेंच नेशनल पार्क पे या किसी भी नेशनल पार्क पे आपको जो है एक, एक अगर आपको आंसर राइटिंग करनी है तो वैसे तो ये मोस्टली आ जाता है आपका, अब तो जैसे नए सिलेबस के हिसाब से आपको फाइव मार्क्स या इलेवन मार्कर में आएगा, पहले ये फिफ्टीन मार्कर में आता था, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं, तो वहाँ पे लिखने के लिए आपको ये डेटा इंक्लूड करने पड़ते हैं। इसके बाद बात करें तो it is assign two names declared as Abhayvan in 1911, इसको अभयवन कहा गया था 1911 में, और Pench park is named after the river Pench flowing through it, और इसका नाम जो है पेंच रिवर के कारण पड़ा है। और river Pench is also divide the district Chhindwara and Seoni, और पेंच रिवर छिंदवाड़ा और सिवनी को अलग करती है। इंदिरा प्रियदर्शनी पार्क जो है इसका आपका जब एक्स प्राइम मिनिस्टर जो इंदिरा गांधी थी उनके नाम पर इसको प्रिय इंदिरा प्रियदर्शनी भी कहा जाता है। Basically this park include Priyadarshini park, Pench park, Mowgli land and buffer zone. तो इसके अंदर ये सभी चीज़ें आ जाती है, Priyadarshini park, Pench park, Mowgli land, buffer zone, इसी को आप नेशनल पार्क कहते हैं। अब ये मोगली लैंड क्यों है? क्योंकि जो रुडयार्ड किपलिंग थी, जिनकी आपने फेमस जंगल बुक जो देखी होगी, और ये जंगल बुक में जो एक कैरेक्टर था मोगली, उनको जो मोगली के बारे में जो एक इंस्पिरेशन मिला वो इस पेंच नेशनल पार्क से ही मिला, इसलिए जो है ये मोगली लैंड भी कहा जाता है। They are under the Pench national park is also known as Mowgli land as mention in the Jungle Book of Rudyard Kipling. Park is being developed as Mowgli land, और इसको मोगली लैंड की तरह डेवलप किया गया क्योंकि रुडयार्ड किपलिंग की जो जंगल बुक थी उसमें ये कैरेक्टर इसी नेशनल पार्क से इंस्पायर्ड होकर बनाया गया है। तो होप ये जो चीज़ है वो आपको समझ में आई होगी। इसके बाद यहाँ पर एक तोतला दो प्रोजेक्ट है जो कि इंटरनेशनल हाइडल पावर प्रोजेक्ट है जो कि पेंच रिवर पे है, और this dam created a big lake, और इस पे जो है जो डैम बनाया गया वो काफ़ी बड़ा लेक बनाता है। Two unique vulture are found in Pench national park. एक किंग वल्चर होता है जिसके रेड सर्कल्स होते हैं गले पे, एंड वाइट ब्रेंट जिसके वाइट सर्कल्स होते हैं, और रे टोटा जो कि किंग पैरेट है, और फ्लाई कैचर जिसको शाह बुलबुल भी कहा जाता है वो यहाँ मिलती है। Pench park has large number of black deers, और यहाँ पे ब्लैक डियर्स बहुत सारे जो है मिलते हैं। तो होप ये आपको सभी नेशनल पार्क समझने आए होंगे। अभी और भी नेशनल पार्क्स बचे हुए हैं तो उनको मैं नेक्स्ट lecture में लेकर आऊँगा। इस lecture में मैंने अभी चार नेशनल पार्क आपसे डिस्कस कर लिए हैं। तो अगर आपको हमारे लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और किसी भी तरह का कोई डाउट है तो आप कंसल्ट कर सकते हैं। Thank you very much.